बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं भारत की सियासत की, जहाँ बीजेपी में पूरा माहौल मानो मोदीमय हो गया है। अब तक पार्टी के तमाम नेता तो गुजरात के मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी को पीएम पोस्ट का कैंडिडेट बनाए जाने की मांग कर ही रहे थे और आज पार्टी अध्यक्ष राजनाथ सिंह ने भी मोदी के पक्ष में एक बयान भी दिया और ये संकेत भी दिए कि जल्द ही बीजेपी संसदीय बोर्ड में मोदी की वापसी होने वाली है।
बीजेपी में नरेंद्र मोदी के लगातार बढ़ते कद के मद्देनजर बड़े फेरबदल की तैयारी है। राजनाथ सिंह अपनी नई टीम बनाने के लिए तैयार दिख रहे हैं। माना जा रहा है कि फेरबदल के ज़रिए नरेंद्र मोदी को बीजेपी संसदीय समिति में लाने की तैयारी चल रही है और खबर है कि जल्द ही गुजरात के मुख्यमंत्री बीजेपी संसदीय बोर्ड के सदस्य होंगे। मोदी के अलावा मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान को भी संसदीय बोर्ड में जगह मिल सकती है। वहीं बीजेपी में प्रधानमंत्री पद की उम्मीदवारी को लेकर जारी गहमा-गहमी के बीच राजनाथ सिंह का एक अहम बयान भी सामने आया है। बीजेपी अध्यक्ष ने कहा है कि नरेंद्र मोदी एक बेहद लोकप्रिय नेता हैं।
उनकी लोकप्रियता है, इस सच्चाई को कोई नकारेगा नहीं।
बीजेपी अध्यक्ष ने मोदी के फेवर में ये बयान भोपाल में दिया, जहाँ उनका स्वागत कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने काले झंडे दिखाकर किया। राजनाथ किसान रैली में हिस्सा लेने के लिए भोपाल गए थे, जहाँ कांग्रेसियों ने उनके विरोध में काले झंडे लहराए। कांग्रेस का आरोप है कि शिवराज सिंह की सरकार किसान विरोधी है और राजनाथ सिंह किसान रैली में ही किसानों को धोखा दे रहे हैं, लेकिन असलियत सबको मालूम है। कांग्रेस का ये कदम केंद्रीय गृह मंत्री शिंदे के खिलाफ बीजेपी के उस फैसले का जवाब माना जा रहा है। कल बीजेपी ने कहा था कि वो हिंदू आतंकवाद पर गृह मंत्री के बयान का विरोध पूरे देश में उन्हें काले झंडे दिखाकर करेगी, पर बीजेपी ने विरोध शुरू भी नहीं किया था कि कांग्रेस ने उसके अध्यक्ष को काले झंडे दिखा दिए। अब ये देखना दिलचस्प होगा कि झंडा दिखाने की ये होड़ कहाँ तक जाती है।